नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, mission SSC टॉप 500 क्वेश्चंस आप लोगों के सामने हर रोज़ हम लोग लेकर आ रहे हैं। पूरी Digital Tyari की टीम आप लोगों के साथ मैथ्स, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश के टॉप 500 क्वेश्चन आप लोगों के सामने लेकर आते हैं लाइव क्लासेस में। ये लाइव सेशंस आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाले हैं, तो आप लोग भी ज्वाइन करें और भी आपके साथ जो लोग SSC की तैयारी कर रहे हैं और प्रैक्टिस करना चाहते हैं क्वेश्चंस की, वो सभी लोग यहाँ पर आकर अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। सुयश आगे हैं, गुड इवनिंग। और भी जो लोग साथ में हैं सभी को मेरा गुड इवनिंग। लास्ट लेक्चर में हमने 41 क्वेश्चंस तक डिस्कशन कर लिया था। आज हम 41 के आगे डिस्कशन करेंगे। कुछ और लोग भी आ जाएं तो फिर मैं ये क्लास को आगे बढ़ाता हूँ। और जैसा कि मैंने लास्ट लेक्चर में आप लोगों से वादा किया था कि थोड़ा सा हम और भी कुछ और एक्स्ट्रा जानकारी जो है उनके ऊपर भी चर्चा करेंगे। तो एक आप लोगों की डिमांड थी मैप के ऊपर थोड़ी सी चर्चा कर ली जाए, तो आज हम थोड़ा सा मैप को सीखेंगे। मैप से किस प्रकार से चीज़ें करनी है, सीखनी है, तो शुरू करते हैं हम लोग, बाकी लोग तब तक आ जाएंगे। चलिए देखिए, आज का पहला सवाल है, अर्थव्यवस्था के विकास की दर को किसके संदर्भ में माना मापा जाता है? Rate of the growth of an economy is measured in terms of, क्या कहोगे भाई? इकोनॉमी की जो ग्रोथ रेट है उसको कैसे अपन मेजर करते हैं? जल्दी से आंसर दें आप लोग। तेजाराम भी हैं साथ में, आपको भी गुड इवनिंग। आंसर देना आप लोग शुरू कर सकते हैं, बाकी लोग भी ज्वाइन हो जाएंगे। भाई आपकी कोई इकोनॉमी है, आप उसको कैसे मेजर करेंगे, क्या कहेंगे? मेजर कैसे करते हैं इकोनॉमी को? ऑप्शन देखें आप, national income, monthly family income, number of people who have been lifted above the poverty line और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट यानी कि औद्योगिक विकास। जल्दी से आंसर दें आप लोग। ओके, ए आंसर आ रहा है, ठीक है, ठीक है बेटा, आंसर आपका बिल्कुल ठीक है। देखो, अगर अपन कभी भी जीडीपी ग्रोथ रेट जब मेजर करते हैं तो हम उसको एन राष्ट्रीय आय से यानी कि नेशनल इनकम से मेजर करते हैं। वास्तव में नेशनल इनकम क्या होती है? नेशनल इनकम होती है एनएनपीएफसी। एनएनपीएफसी यानी कि नेट national product, net national product on FC. FC क्या होती है? Factor cost. FC क्या है? Factor cost. अगर मैं इसको हिंदी में लिखूं आपके तो ये होता है निवल राष्ट्रीय उत्पाद। क्या? निवल राष्ट्रीय उत्पाद। तो बेसिकली फैक्टर कॉस्ट को हम ये कहते हैं लागत मूल्य। क्या कहते हैं? लागत मूल्य। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि व्हाट इज नेशनल इनकम। तो नेशनल इनकम आप हमेशा कैसे डिफाइन करोगे? एनएनपी एफसी। लागत मूल्य पर एनएनपी की गणना क्या कहलाती है, है ना? राष्ट्रीय आय कहलाती है, नेशनल इनकम कहलाती है। हमेशा ध्यान रखिए। तो यहाँ पर किसी भी जीडीपी को जब आप मेजर करते हैं, जीडीपी ग्रोथ रेट को मेजर करते हैं, तो वहाँ पर आपको वहाँ उस देश के अंदर कितनी वस्तु प्लस सेवा, गुड्स एंड सर्विसेज का टोटल प्रोडक्शन हुआ है, that will be your GDP growth rate. And ये कैलकुलेट कैसे होगा? ये नेशनल इनकम से कैलकुलेट होगा। तो ये आंसर बिल्कुल ठीक था। नेक्स्ट देखिए, Bihu dance belongs to which of the following state? Bihu नृत्य भारत के निम्न में से कौन से राज्य का है? उड़ीसा, बिहार, झारखंड, आसाम। जल्दी से, आसान सवाल है, कई लोगों ने आंसर दे भी दिया है। नवनीत आसाम बता रहे हैं, आईएसडी आसाम बता रहे हैं। ठीक है, तुम्हारा आंसर बिल्कुल ठीक है भाई। बिहू जो है कहाँ गया? अरे ये रहा। बिहू जो है ये कहाँ का लोक नृत्य है? आसाम का लोक नृत्य है। बिल्कुल ठीक है आप लोगों का आंसर, बिहू आसाम का लोक नृत्य है। काफी लोगों ने ठीक बताया है। देखो, लोक नृत्य यानी कि फोक डांस अलग होते हैं और आपके जो क्लासिकल डांसेज हैं वो अलग हैं। आठ क्लासिकल डांसेज हैं हमारे, है ना। बिहू, गरबा, डांडिया कुछ इस प्रकार के लोक नृत्य हैं जो कि वहां पर लोकली खेले जाते हैं, उनको क्लासिकल डांस की श्रेणी में नहीं रखा जाता है। नेक्स्ट देखें, दो नोबेल पुरस्कारों से सम्मानित होने वाले पहले वैज्ञानिक। Who was the first scientist to be awarded two Nobel prizes? Albert Einstein, Thomas Edison, Marie Curie, Frank Templeton. बिल्कुल, क्या कहेंगे, जल्दी से आंसर दें इसका। दो नोबेल पुरस्कार, दो बार नोबेल पुरस्कार। आसान है, अगर आप जानेंगे इस क्वेश्चन को तो प्राउड भी होगा। ऑडियो में आवाज आ रहा है, पता नहीं यार, मैं बोलता हूँ अभी चेक करने के लिए। हमारी तरफ से तो सब ओके है, माइक भी ठीक है। अच्छा, इन्वर्टर में आती है ऐसी आवाज़, मेरे ख्याल से प्रोजेक्टर की आवाज़ होगी ये, प्रोजेक्टर की आवाज़ मुझे भी सुनाई दे रही है, उसकी हो सकती है। सोनू ए दे रहे हैं और 44 का सी, राहुल कुमार सी दे रहे हैं, सी, अतुल भी सी दे रहे हैं, ठीक आ रहा है आपका answer. Marie Curie, Marie Curie was the first scientist who won two Nobel Prizes in 1903 and 1911। और एक बात और, मैरी क्यूरी जो है ये एक ऐसी वैज्ञानिक हैं जिन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों फील्ड के लिए इन्होंने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है। दोनों फील्ड पे नोबेल पुरस्कार इन्होंने प्राप्त किया है। बात समझ रहे? मैरी क्यूरी और इनके जो हस्बैंड थे Pierre Curie was the pioneer of radioactivity science. ये रेडियो एक्टिविटी की जो पूरी साइंस है, खासकर पोलोनियम की खोज इन्होंने की थी, रेडियो, रेडियम की खोज इन्होंने की थी, कुछ रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट्स हैं ये इन्होंने डिस्कवर किए थे। Who among the following is the founder of Microsoft Corporation? Microsoft Corporation के संस्थापक। आसान सवाल है, जल्दी से आंसर दे दे। माइक्रोसॉफ्ट फाउंडेशन क्या कहेंगे? तो आसान होना चाहिए आंसर। सी, ठीक है भाई, बिल गेट्स बिल्कुल सही है आपका आंसर, माइक्रोसॉफ्ट के कॉरपोरेशन के संस्थापक हैं। आप लोग बाकी बता सकते हैं मुझे, ये बाकी लोग जो लिखे हुए हैं कौन कौन? जिमी वेल्स, डगलस एंजलबर्ट और स्टीव जॉब्स। स्टीव जॉब्स तो आप फिर भी बता दोगे, मुझे मालूम है, है ना, एप्पल के को फाउंडर है। आप मुझे बाकी के बताओ, ये जिमी वेल्स और डगलस एंजलबर्ट, इनके नाम आपने सुने हैं? सुने हैं तो बताइए मुझे। नहीं, मैं ही बताऊं फिर। विकिपीडिया का हम लोग बहुत इस्तेमाल करते हैं आजकल, विकिपीडिया। ये जिमी वेल्स जो हैं ये विकिपीडिया के फाउंडर हैं, बात समझ रहे हैं? एक हम सिस्टम यूज करते हैं, लैपटॉप वगैरह खूब आते हैं, एचसीएल, एचसीएल के फाउंडर ये हैं डगलस एंजलबर्ट, और स्टीव जॉब्स तो आपको पता ही है, एप्पल के को फाउंडर है, बिल्कुल ठीक है। तो बाकी चीज़ों को भी ध्यान रखें आप। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपन। जिमी वाल्स Twitter कैसे होंगे यार, Twitter के नहीं है ये।
What is the scientific name of horse? घोड़े का वैज्ञानिक नाम क्या है? Twitter के तो टिम कुक है ना, Twitter के तो टिम कुक है शायद, चेक करना। आंसर दें आप जल्दी से। Scientific name of horse, Equus ferus, Equus africanus, Vicunpax, giraffe, Camelopardalis. क्या कहेंगे? डी आंसर आ रहा है अशरफ, डी। डी कैसे आ रहा है यार? डी तो जिराफ लिखा हुआ ही है, घोड़ा कैसे हो सकता है ये? अच्छा पिछले वाले का दे रहे हो क्या? स्टीव जॉब्स वाला तो नहीं दे रहे हो कहीं? चलिए मैं ही ले लेता हूं इसका आंसर। देखिए घोड़े का वैज्ञानिक नाम है इक्वस फेरस। ये तो क्या है हमारा? हॉर्स है। क्या है? हॉर्स। इक्वस अफ्रीकानस ये जो है ये हमारा डोंकी है। ये हमारा क्या है? डोंकी है। विक्वेग्ना पैक्स जो है ये अल्पाका है। क्या है? अल्पाका। ये आपको मिलेगा, अल्पाका कहाँ पे मिलेगा? साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में मिलेगा, खास करके अर्जेंटीना के अंदर मिलेगा, चिली के अंदर मिलेगा, है ना, ये सब मिलेगा। और जिराफा कैमेलोपार्ट्स जो है ये तो जिराफ है ही है हमारा, है ना, इसको तो आप लोग जानते ही हैं। तो इक्वस पैरस जो है ये हॉर्स है, इक्वस अफ्रीकानुस जो है ये डोंकी है, विकोगना पैक्स जो है ये अल्पाका है, और जिराफा कैमलीपारिडिस जो है ये क्या है? जिराफ है। ओके चलो बिल्कुल मनीष आपने गैस सही लगाया। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे क्वेश्चंस के अंदर गैस ही करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि जितने सारे हमारे जानवर हैं इनके वैज्ञानिक नाम हम याद कर पाते हैं ना। ठीक है, कुछ फेमस है उनके तो हम याद कर लेते हैं। Okay, which is the most abundant metal in the earth's crust? पृथ्वी की परपट्टी में सबसे प्रचुर धातु कौन सी है? क्या कहेंगे? 47 का आंसर आप दे सकते हैं।
बिल्कुल ठीक कह रहे हो यार मनीष, जैक डॉर्सी। फिर टिम कुक एप्पल, एप्पल के होंगे, टिम कुक एप्पल के सीईओ होंगे, फिर इसका नाम वहां पढ़ा होगा मैंने। ठीक है, 47 का सी सही है आपका आंसर, बिल्कुल ठीक है। भावेश सी बता रहे हैं एल्यूमिनियम, बिल्कुल ठीक है भाई। पृथ्वी की परपट्टी में सबसे प्रचुर मात्रा में धातु कौन सी है? एल्यूमिनियम है, बिल्कुल ठीक है। अब देखो, अगर यही चीज आपको बोला जाता कि भूपरपट्टी के ऊपर सबसे ज्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, एलिमेंट कौन सा है, देखो इसने क्या बोला है, इसने मेटल बोला है। जब मेटल बोला है तो आपका आंसर एल्यूमिनियम बिल्कुल करेक्ट है। बट मैं इसी क्वेश्चन के अंदर मेटल की जगह पे एलिमेंट कर देता तो क्या आंसर होता, और अगर यहाँ पे यौगिक होता, क्या होता, यौगिक होता यानी कि कंपाउंड होता, तो क्या आंसर होता, कोई बता सकता है? सेम क्वेश्चन है, पर इस क्वेश्चन में अगर मेटल की जगह एलिमेंट होता और या फिर कंपाउंड होता तो फिर आपका आंसर क्या होता, क्या कहोगे? आयरन नहीं होगा यार, गलत है, आयरन नहीं होगा। क्वेश्चन तो समझ गए ना आप लोग मेरा? देखो मैं ही दे देता हूँ भाई, काफी लोग शायद देख रहे हैं बट आंसर नहीं दे रहे हैं, तो आप लोग भी आंसर दीजिए, उसके बिना नहीं होगा। बिल्कुल सही भवनेश, बिल्कुल ठीक। तत्व की जब भी बात आ जाए तो ऑक्सीजन बोलिएगा और यौगिक क्या बोलोगे? नहीं भाई, कंपाउंड नहीं, नहीं। जब कभी भी आपसे कंपाउंड पूछेंगे ना तो आप सिलिका बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सिलिका, SiO2। क्या बोलेंगे? सिलिका। और ये हम कहाँ पे बोल रहे हैं भाई? ये कौन है भाई? भरत। भरत, आप इसका फर्क नहीं समझ रहे हैं। किसका? जिप्सम। भैया जिप्सम तो यौगिक है, कंपाउंड है। हम लोग क्या कह रहे हैं? एलिमेंट। एलिमेंट में एक ही टाइप के एलिमेंट होते हैं ना, थोड़ा इस पे ध्यान दीजिए। और भवनेश, हम पृथ्वी की परपट्टी में बात कर रहे हैं, अर्थ की क्रस्ट की बात कर रहे हैं, हम लोग एटमॉस्फेयर की बात नहीं कर रहे हैं, तो नाइट्रोजन भी नहीं हो पाएगा। बात समझ रहे हैं? थोड़ा सा ध्यान दीजिए इस पे, क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है।
SIDO is related to the development of which of the following? SIDO निम्न में से किसके विकास से संबंधित है? आंसर दे दे। मनीष, कंपाउंड वाटर भी नहीं हो पाएगा, आपको SiO2 यानी सिलिका यानी कि मिट्टी लिखना पड़ेगा। अर्थ के क्रस्ट के ऊपर पूछ रहे हैं अपन से। आंसर ले। हाँ, वैसे तो आप समझ ही गए, एस से स्मॉल ही आ सकता है। देखो सीडो क्या है? Small industry development organisation, small industry development organisation, तो इसका नाम क्या होगा? ये स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसके लिए अपने पास एक बैंक भी है, आपको मालूम है, इसके लिए अपने पास एक बैंक भी है, सिडबी, है ना। हालांकि सिडबी जो है, ठीक है मैंने बैंक बोल दिया, बट सिडबी जो है पर्टिकुलरली एक डीएफआई की तरह काम करता है। What is a DFI? एक डीएफआई क्या होता है? डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, विकास वित्त संस्थान, ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जिनकी स्थापना किसी एक उद्देश्य की प्राप्ति of to achieve a single goal किसकी स्थापना के लिए की गई है, तो उसे डीएफआई कहा जाता है। जैसे एनएचबी, नेशनल हाउसिंग बैंक, जैसे सिडबी, जैसे नाबार्ड, बात समझ रहे हैं? ये सभी क्या हैं? डीएफआई हैं, बात समझ रहे हैं? तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, Who is the author of the book Oliver Twist? Oliver Twist नामक पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए एक बार। रोहित, आपने सिडबी का 1982 लिखा है क्या? रोहित बिल्कुल शुभकामनाएं आपको मेरी। आपने सिडबी का 1982 अगर लिखा है तो गलत है भैया। हाँ, सिडबी की इस्टेब्लिशमेंट 1990 में है, सिडबी की इस्टेब्लिशमेंट 1990 में है। मेरे ख्याल से आपको नाबार्ड का याद रह गया है, नाबार्ड की इस्टेब्लिशमेंट 1982 है। ओके, थोड़ा सा चेंज करें।
ऑलिवर ट्विस्ट बड़ी फेमस किताब है, ये चार्ल्स डिकेंसन या चार्ल्स डिकेंस इनको कहा जाता है, उनकी फेमस किताब है। प्रसिद्ध ब्रिटिश राइटर थे चार्ल्स डिकेंस, इनकी पुस्तक है। Dafla tribe is found in, Dafla जनजाति पाई जाती है कहां पर, कहां पाई जाती है जल्दी देखें। डाफला जनजाति ये एक पहाड़ी का भी नाम है। डाफला, मिशमी, मिजो, पटकई, नागा। भवनेश सिर्फ थ्योरी पढ़ने के लिए पूछ रहे हो आप या क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए पूछ रहे हो बुक? नहीं यार, हितेश डी आंसर दे रहे हैं इसका। मिजोरम, नमन, और कोई? सी क्या है? अरुणाचल प्रदेश। अशरफ सी दे रहे हैं। और देखो ये नॉर्थ ईस्ट के अंदर अगर आप जाओगे ना तो अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपको मिलेंगी ये डाफला, फिर नीचे मिलेगी पटकई, फिर मिलेगी मिशमी, नागा, मिजो। ठीक है, नागा और मिजो से तो समझ में आता है ना, नागालैंड और मिजोरम, बात समझ रहे हैं। ये डाफला पहाड़ियां जो है ये आपको अरुणाचल प्रदेश में मिलेंगी और यहीं पर रहने वाली एक जनजाति का नाम भी डाफला है। ऐसे कैसे आप याद रखेंगे, गारो, खासी और जयंतिया, ये भी पहाड़ियों के नाम है। गारो, खासी और जयंतिया आपको मिलेंगी मेघालय में। कहाँ मिलेंगी? मेघालय में। इन गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ियां भी हैं और जनजातियां भी हैं। क्लियर? निम्न में से किसे, किस स्थानीय पवन को डॉक्टर पवन भी कहा जाता है? Which of the following local wind is also called doctor wind? देखो एक बार। हाँ भुवनेश, मीडियम क्या है आपका? हिंदी है, इंग्लिश है?
डॉक्टर पवने सुना है आपने? अफ्रीका महाद्वीप में चलती है, सहारा मरुस्थल से चलती है, सहारा मरुस्थल से ये गिनी की खाड़ी तक जाती है, सहारा मरुस्थल से ये गिनी की खाड़ी तक जाती है, गल्फ ऑफ गिनी तक जाती है, यहाँ पर ऐसे है ना। गर्म पवने हैं, इन गर्म पवनों का एक नाम और है हार्मेटन। क्या नाम है? हार्मेटन। डॉक्टर पवने इसलिए कहा जाता है इन्हें, यहाँ पर आपका गिनी देश है क्योंकि समुद्र के पास में है, इस वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा नमी रहती है, ह्यूमिडिटी रहती है, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे मच्छर वगैरह पैदा होते हैं जिससे बीमारियाँ फैलती हैं। ये गर्म पवनें जब इस जगह पे आती हैं तो सारी ह्यूमिडिटी को ये ख़त्म कर देती हैं, मच्छर वगैरह जो है इनका बढ़ना ख़त्म हो जाता है, तो लोग हेल्दी वगैरह रहते हैं, इसलिए डॉक्टर पवने कहा जाता है। बोरा आपको मिलेगी साइबेरिया में, मिस्ट्रल आपको मिलेगी फ्रांस और स्विट्जरलैंड में, ठंडी है ये दोनों, ठंडी हैं ये दोनों, कैसी हैं? ठंडी। और चिनूक आपको मिलेगी यूएसए में, रॉकी पर्वतमाला में मिलेगी चिनूक, ये गर्म है, ये कैसी है? गर्म है। हार्मेटन कैसी है? गर्म है। बात समझ रहे हैं? हॉट है ये, बाकी दोनों मिस्ट्रल और बोरा कोल्ड है, ठीक है। बोरा आपको मिलेगी साइबेरिया में, वहां की जो ठंडी पवनें उन्हें बोरा के नाम से जाना जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट लेते हैं। The hundred years war was fought between which of two countries? सौ साल का युद्ध किन दो देशों के बीच में लड़ा गया था? भवनेश, काफी सारी बुक्स हैं वैसे तो, है ना, जीके के लिए आप प्लेटफॉर्म की बुक्स प्रिफर कर सकते हो, आप दृष्टि की बुक प्रिफर कर सकते हो, प्रतियोगिता दर्पण की बुक्स आती हैं अलग-अलग सब्जेक्ट की, उनको प्रिफर कर सकते हो, छोटी-छोटी इनकी गाइड है। या फिर एक और आसान तरीका मैं आपको बताऊं, मैंने वीडियो बनाए थे बीच में जीके के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए, उसमें काफ़ी अच्छी जानकारी मैंने विथ नोट्स प्रोवाइड कराई है, एक बार उसको भी आप देखना, उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। 52 का जल्दी से आंसर दें आप। 52 का भी ए दे रहे हैं।
आंसर ले रहा हूं मैं इसको। England and France, they are two arch rival. 1337 से लेके लगभग लगभग 1450 की तक, 1450 भी नहीं होगा, 1453 होगा, ठीक है। इनके बीच में 100 इयर्स तक कभी फ्रांस अटैक कर रहा है, कभी इनके ऊपर इंग्लैंड अटैक कर रहा है, बार बार ये अटैक करते रहे, है ना। 100 साल तक लगातार इनके बीच में दुश्मनी चलती रही। ऐसे कैसे 100 साल के अलावा आपको मिलेगा सप्तवर्षीय युद्ध, सप्तवर्षीय युद्ध, seven year wars, seven years war. ये भी किनके बीच में लड़ा गया? इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। ये लड़ा गया 1756 से 1763 के बीच में। इसके बाद फ्रांस की हालत बहुत खराब हो गई थी सेवन इयर्स वॉर के बाद। इसी के बाद फ्रांस के अंदर जो है आप देखेंगे 1789 के अंदर रेवोल्यूशन होता है, जिसे फ्रेंच रेवोल्यूशन कहा जाता है। लुई द सिक्सटीन को ओवरथ्रो कर दिया जाता है और फ्रांस के अंदर गणतंत्र की स्थापना होती है, डेमोक्रेसी की स्थापना होती है। नेक्स्ट देखते हैं, Nagaland celebrates its statehood day on first December 2019। एक दिसंबर 2019 को नागालैंड ने अपना कितनावा राज्य दिवस मनाया? अगर आप ये बता देंगे कि नागालैंड कब भारत में मिला था, तब तब आपका आंसर आ जाएगा। Like India and Pakistan, something like that कह सकते हो। आंसर ले मैं। देखिए नागालैंड जो है ये 1963 के अंदर एक सेपरेट स्टेट का दर्जा प्राप्त करता है और सत्तावन जोड़ेंगे तो आप 2019 आ जाएगा। फिफ्टी सेवन्थ इन्होंने स्टेटहुड डे जो सेलिब्रेट किया वो किया 1 दिसंबर 2019 को। देखिए नागालैंड और भारत का जो विलय है ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। शुरुआत के अंदर जब 1947 के अंदर बहुत सारी हमारी रियासतें थीं वो भारत के अंदर मिल गई, नॉर्थ ईस्ट में हमें बहुत दिक्कत आई, आपको पता है, ये नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, इन्होंने विलिंगली भारत के अंदर शामिल नहीं हुए ये, बिकॉज ये यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा आदिवासी एरिया थे, शेड्यूल्ड ट्राइब्स यहाँ पर थे, इस वजह से शुरुआत में शामिल नहीं हुए। बहुत लंबे दौर की वार्ता चली, पीस टॉक्स हुए, उसके बाद कहीं जाके नागालैंड जो है वो भारत में मिलने को राजी हुआ। 1957 में नागालैंड और भारत के बीच में शांति वार्ता हुई, पीस टॉक हुई, उसके बाद नागालैंड जो है वो भारत में शामिल होने को राजी हुआ और 1963 में इसे एक सेपरेट स्टेट का दर्जा मिल गया। नेक्स्ट देखते हैं, Which of the following is a traditional passes pass between India and Myanmar remains open throughout the year? निम्न में से कौन सा दर्रा भारत और म्यांमार के बीच में एक पारंपरिक दर्रा है जो पूरे साल खुला रहता है? चांगला, बोमडिल्ला, दिफू, इमिसला। ओके, आसान क्वेश्चन है, कर सकते हैं आप। क्या कहेंगे, जल्दी से आंसर दें। दिफू, रोहित, ओके रोहित, ये बताओगे मुझे ये कौन से स्टेट में पड़ता है, कौन से राज्य में पड़ता है, बता पाओगे? देखिए बिल्कुल ठीक आंसर दे रहे हैं आप। दिफू पास जो है ये बिल्कुल ठीक है, ये भारत को म्यांमार से जोड़ता है, बिल्कुल ठीक है। साथ ही साथ दिफू पास जो है ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ेगा अपने को। कहाँ पड़ेगा? अरुणाचल प्रदेश में। चांगला और बोमडिल्ला भी हमें अरुणाचल प्रदेश में पड़ेंगे, परंतु ये भारत और चीन को जोड़ते हैं, है ना। एक तुजू दर्रा है, तुजू, एक और पास है, उसका नाम क्या है? तुजू। ये भी भारत को मणिपुर से जोड़ता है, भारत को मणिपुर से जोड़ता है और मणि भारत को मतलब भारत को म्यांमार से जोड़ता है और मणिपुर राज्य में स्थित है। कौन सा दर्रा? तुजू दर्रा। बात समझ रहे हैं? Okay. Saraswati Samman award is given in which of the following field? Saraswati Samman पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? देखें एक बार, सरस्वती सम्मान पुरस्कार निम्नलिखित में से किसमें दिया जाता है? जल्दी बताओ भाई। भाई सरस्वती सम्मान पुरस्कार दिया जाता है किसमें? लिटरेचर में। सरस्वती सम्मान पुरस्कार किसमें दिया जाता है? लिटरेचर में। मनीष बिल्कुल ठीक बता रहे हैं, सुयश भी ठीक बता रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखो, What is the scientific name of African elephant? अफ्रीकी हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखो तो एक बार, वैज्ञानिक नाम पूछ रहा है ये। शास्त्रीय संगीत में नहीं मिलता भाई सरस्वती सम्मान, साहित्य के लिए मिलता है, लिटरेचर के लिए मिलता है। देखिए आंसर देखिए जल्दी से भाई, काफी लोग साथ में लाइव हैं पर आंसर नहीं दे रहे हैं, आंसर दें भाई। देखो इसका आंसर है लेक्सडोंटा अफ्रीकाना, ये है अफ्रीकन एलिफेंट का वैज्ञानिक नाम। पैंथेरा लियो, ये लॉयन है, क्या है? लॉयन। ये क्या है? जिराफ है। ये क्या है? जिराफ। कैनियस ल्यूपस, ये वुल्फ है, भेड़िया है। ये क्या है? भेड़िया। बात समझ रहे हैं? ये आंसर बिल्कुल ठीक था। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश भारत का पहला वॉइसरॉय नियुक्त किया गया? Who among the following was appointed as the first viceroy of British India? Viceroy. अच्छा, इसका मतलब है जो आपको आ रहा है आप उसका आंसर तो बड़ा फटा जल्दी से दे रहे हैं, नहीं आ रहा है तो आप या तो दे नहीं रहे हैं या बच रहे हैं। ठीक है, रोहित ठीक बता रहे हैं आंसर। ईशा, इतनी देर कहाँ थे आप? इतनी देर से कोई आंसर नहीं आ रहे हैं आपके। हाँ, लॉर्ड कैनिंग बिल्कुल ठीक है। 1857 के अंदर रिवॉल्ट होता है, है ना। और उसके बाद 1857 के बाद भारत के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी का जो भी रूल था उसे खत्म कर देते हैं और क्वीन विक्टोरिया भारत का शासन प्रशासन अपने हाथ में ले लेती है। ओके, और भारत के अंदर एक नया एक्ट बना के भेजा जाता है जिसे 1815 8 एक्ट के नाम से जाना जाता है। इसी एक्ट में जो भारत का governor general, governor general of India की जो पोस्ट थी उसको नया नाम दे देते हैं, क्या? वॉइसरॉय। क्या नाम दे देते हैं? Viceroy. And the first viceroy was Lord Canning, who was the last governor general of India. Bharat का आखिरी गवर्नर जनरल जो था वही भारत का पहला वॉइसरॉय बना। ठीक है, okay, next question, Which of the following article states the protection against arrest and detention, detention in certain cases? निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कुछ मामलों में गिरफ्तारी और नजरबंदी के खिलाफ बताता है? कौन सा आर्टिकल है? बहुत अच्छे रोहित 22, मनीष। देखो बड़ा अच्छा सवाल था ये। आर्टिकल 20 और 22 बहुत सिमिलर लगते हैं। आर्टिकल 20 और 22 बहुत सिमिलर लगते हैं। ये स्पष्ट रूप से आपको कह रहा है डिटेंशन, है ना, अगेंस्ट अरेस्ट एंड डिटेंशन। भाई एक आपको मैंने 20 भी बताया था। 20 के अंदर ये था कि आपको अपने गिरफ्तारी के कारण जानने का अधिकार होगा, आपको उसी कानून के अनुसार सजा दी जाएगी जो कानून उस समय लागू है। अर्थात जैसे मान लीजिए पॉक्सो एक्ट है, पॉक्सो एक्ट ये कहता है कि अगर आपने किसी माइनर के साथ यौन शोषण किया है, है ना, सेक्सुअल हरेसमेंट किया है, तो आपको जमानत नहीं होगी।
तो ये पॉक्सो एक्ट बाद में आया। तो इससे पहले अगर कोई किसी माइनर के साथ ऐसे केस के अंदर अंदर जाता है, जेल जाता है, तो उस पर पॉक्सो एक्ट नहीं लगा, तो वो जमानत प्राप्त कर सकता है। परंतु अगर पॉक्सो एक्ट लागू हो गया और उसके बाद अगर किसी ने ऐसा क्राइम किया तो फिर वो पॉक्सो एक्ट उस पर लागू होगा। बात समझ रहे हैं? एक और बात बताई थी, उसे खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। तो ये तीन बातें जो हैं, गिरफ्तारी के कारण जानना, खुद के खिलाफ गवाही नहीं देना, और जिस समय जो कानून लागू है उसी के अनुसार सजा मिलना, और किसी एक क्राइम के लिए एक ही सजा आपको मिलेगी, ये सब आर्टिकल 20 है। ये सब क्या है? आर्टिकल 20 है। 22 क्या है आपको पता है? 22 ऐसे बहुत बड़ा है, पर इसकी मैं मुख्य मुख्य बात आपको बता दूं। कोई भी व्यक्ति जिसको गिरफ्तार किया गया है उसको मजिस्ट्रेट की परमिशन के बिना कंटिन्यू कस्टडी में नहीं रखा जा सकता। महिला को महिला पुलिस ही गिरफ्तार करेगी, रात में महिलाओं को गिरफ्तार करके डिटेन नहीं किया जा सकता। बात समझ रहे? आपको लॉयर करने का, अपना अधिवक्ता करने का अधिकार होगा। ये सारी बातें कहता है आर्टिकल 22। तो इसका सही आंसर होगा आर्टिकल 22। 20 के अंदर वो सिर्फ आपको ये बताता है पुलिस आपको जब गिरफ्तार कर लेगी तो आपके क्या राइट्स होंगे। आर्टिकल 22 आपको ये बताता है कि आफ्टर द डिटेंशन आप प्रोटेस्ट कैसे करेंगे। Article 21 is related to live with dignity, सम्मान पूर्वक जीने का अधिकार, उसमें गिरफ्तारी का कोई चक्कर ही नहीं है 21 में। 21 ए राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार है, तो यहां पे 22 बिल्कुल सही होगा। यदि सजा कम कर दी जाए तो क्या होगा सर? उस नहीं, सजा कम, जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, शायद आप ये कहना चाह रहे हैं कि कोई मान लीजिए चोरी की सजा 5 साल थी, है ना, मान लीजिए अब कोई परिवर्तन किया गया कि नहीं भाई अब चोरी करेगा तो 10 साल की सजा होगी, परंतु जब इस व्यक्ति को बुक किया गया था किसी क्राइम के लिए, उस समय चोरी की सजा 5 साल थी, तो इसको 5 साल वाला ही कानून फॉलो करना होगा। इसके ऊपर केस चल रहा था और उस समय एक नया एक्ट लागू हो गया और अब चोरी की सजा 10 साल हो गई, तो इसके ऊपर लागू नहीं होगा। बात समझ रहे हैं? दैट इज आर्टिकल 22। 22 ये कहता है, सॉरी 20 ये कहता है, 22 नहीं कहता, 20 ये कहता है जिस समय आपको गिरफ्तार किया गया है सजा उस समय के कानून के अनुसार ही मिलेगी। डन। ओके, सरस्वती सम्मान इज, ये वापस आ गया क्या? सरस्वती सम्मान साहित्यिक कार्यों के लिए कितनी भाषाओं में दिया जाता है? Saraswati Samman, the Saraswati Samman award is given for literary works in how many languages?
अरे भाई कितने भी साल हो, जिस समय उसको गिरफ्तार किया गया कानून उस समय क्या था, बस वो फाइनल है। उसके बाद कुछ भी आता है कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैथ्स और इंग्लिश का अल्टरनेट हो रहा है तिवारी जी। मैथ्स का 3 दिन होता है, 3 दिन मैं जीके लेता हूं और 3 दिन इंग्लिश होता है, 3 दिन रीजनिंग होता है, ऐसे अल्टरनेट चलता है हमारा। बिल्कुल क्लास हो रही है उसकी भी। भाई ये तो आसान सवाल है, इसका आंसर आना चाहिए। अरे भाई ये तो आसान है ना। हमारा शेड्यूल एट, शेड्यूल 8 क्या है? अनुसूची 8, उसमें कितनी भाषाओं को मान्यता है? How many languages are listed in schedule 8? कितना? 22 ना, तो आंसर आ गया ना भाई 22। सिंपल था। शेड्यूल 8 के अंदर 22 लैंग्वेजेस को मान्यता प्राप्त है और सरस्वती सम्मान जो कि साहित्य के लिए दिया जाता है, लिटरेचर के लिए दिया जाता है, ये लिटरेचर इन 22 में से किसी भी भाषा का होना क्या फर्क पड़ता है? बात समझ रहे? मैंने आपसे कहा भी था, शायद पिछली क्लास में कहा था, हमारे पास ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में 14 लैंग्वेजेस थी। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ ना, 14 भाषाएं थी। 15वीं भाषा जोड़ी गई सिंधी। कौन सी? सिंधी। फिर नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ये कितनी हो गई? 16, 17 और 18। फिर जोड़ी गई बोडो, मैथिली, संथाली और डोगरी। कितनी हो गई? 19, 20, 21 और 22। तो अभी हमारे पास कितनी भाषा है? 22 भाषाएं हैं। देखो ये, ये वाली याद नहीं रहे तो कोई बात नहीं, चल जाएगा, पर ये लास्ट जो 4 ऐड हुई हैं इनको जरूर याद रखिएगा। बोडो असम की है, मैथिली बिहार में, उत्तरी बिहार, संथाली ये संथाल आदिवासी हैं, डोगरी कश्मीर की भाषा। ये 4 जरूर याद रखिएगा। Okay, then next question, which of the following amendment act added a new fundamental duty in Article 51A for providing education to child? कौन सा संशोधन अधिनियम एक बच्चे को शिक्षा प्रदान करने के लिए अनुच्छेद इक्यावन एक में जोड़ा गया एक मौलिक कर्तव्य है। ओके, आंसर दें जल्दी से, आसान है ये भी, कोई बड़ी बात नहीं है। बिल्कुल चंदन कुमार जी आप अगला आंसर दें, ये आंसर तो ठीक है आपका। भैया आप क्लास को थोड़ा शेयर करें, जैसे आपको लगता है कि <laughs> अच्छा पढ़ाते हैं, थोड़ा शेयर करें क्लास को, और बच्चे जुड़े तो यार पढ़ाने में भी थोड़ा मज़ा आएगा, क्वेश्चन आंसर भी मैं अच्छे से ले सकूंगा आपके। बहुत अच्छे। देखिए थोड़ा मैं यहाँ पर आपका आंसर तो बिल्कुल ठीक है, जो लोग भी आंसर दे रहे हैं ए एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट 2002 के अंदर मैं थोड़ा सा कुछ बताना चाहूंगा। देखिए 1976 के अंदर है ना, हमारा आर्टिकल 51 ए जोड़ा गया। आर्टिकल 51 ए जो है वो ऐड किया गया आफ्टर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, बयालीसवें संविधान संशोधन से, है ना। एक कमेटी बनाई गई थी, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। उस कमेटी ने रिकमेंड किया कि हमने भारतीय नागरिकों को उनके मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स तो दे दिए, मतलब ये राइट तो मतलब मांगने आ जाते हैं, but what about duties, what about their fundamental duties towards their nation? राष्ट्र के प्रति आपके कर्तव्य कहां हैं? क्या सिर्फ राष्ट्र से आप अधिकार मांगेंगे? आप देखिए सोवियत रशिया को, सरदार स्वर्ण सिंह ने कहा था, आप देखिए सोवियत रशिया को, वहां के लोग अपने देश के लिए कितना कमिटेड है। तो हमने भी फिर क्या किया, सोवियत रशिया को देखते देखते आर्टिकल 51 ए में कितने 10 मौलिक कर्तव्य जोड़े, कितने 10 फंडामेंटल राइट्स जोड़े। फिर एटी सिक्स्थ ये वाला कौन सा था, आर्टिकल 51 ए 47 अमेंडमेंट था। एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट हमने किया 2002 में, और एक फंडामेंटल राइट और जोड़, ड्यूटी और जोड़ी कि भाई जितने भी माता पिता हैं उनका कर्तव्य होगा कि आप अपने चौदह वर्ष से छोटी आयु के जो बच्चे हैं उनको शिक्षा प्रदान करवाएं, उनकी शिक्षा की व्यवस्था करें। बात समझ रहे? ये बाद में हमने जोड़ा था। तो बिल्कुल ठीक आपका आंसर है। चंदन कुमार, pdf की मैं बात करता हूं, कोशिश करेंगे जब 500 क्वेश्चंस हो जाएंगे मैं एक साथ आपको कहीं पे ये प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारे आज के 20 क्वेश्चंस थे, आई होप आपके सही होंगे। मैं देख रहा था कई लोग आंसर नहीं दे रहे थे, आप आंसर जरूर दीजिए, कैसा भी सवाल हो।
और जैसा कि मैंने पिछली कक्षा में भी कहा था, आप चाहें तो इस कक्षा के लास्ट के 10 मिनट जो हैं वो मैं किसी भी टॉपिक पर डिस्कशन के लिए रख सकता हूं। आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे वो टॉपिक लिख भेजें तो अगली कक्षा में मैं ज़रूर वो टॉपिक डिस्कस करूंगा। पिछली कक्षा के अंदर कमेंट था वर्ल्ड मैप को थोड़ा सा एक्सप्लेन करने का, तो अगले 10 मिनट हम वर्ल्ड मैप की थोड़ी चर्चा करेंगे। आप सभी लोग थोड़ा बोर्ड पे ध्यान दें। दोस्तों, ये हमने वर्ल्ड का एक मैप लिया है। तो सबसे पहले तो मैं आपके सामने कॉन्टिनेंट्स की बात करना चाहूंगा। महाद्वीप, क्या महाद्वीप? देखिए आप, जब भी हम महाद्वीप की बात करते हैं या हम कॉन्टिनेंट्स की बात करते हैं तो देयर आर 7 कॉन्टिनेंट्स। अगर इनके क्षेत्रफल की दृष्टि से मैं इनको अरेंज करूं अकॉर्डिंग टू देयर एरिया, तो Asia, Africa, North America, South America, then बड़ा सरप्राइजिंग है अंटार्कटिका। कौन सा? Antarctica, then Europe, then Australia. तो दीज आर 7 कॉन्टिनेंट्स, ये 7 महाद्वीप हैं। इनको इसी क्रम में आप याद रखें, Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, then Australia. आजकल ऑस्ट्रेलिया के लिए ओसेनिया शब्द का भी प्रयोग किया जाता है because Australia itself is a country. इसीलिए मैप के अंदर थोड़ी चर्चा करें। आप देखिए, ये जो पूरा आपको पूरा बड़ा महाद्वीप दिखाई पड़ रहा है, ये यहां से लेकर ये पूरा यहां तक, दैट इज कॉल्ड यूरेशिया। इसको क्या कहते हैं? Eurasia. Europe and Asia. Europe and Asia physically अलग नहीं है, है ना। इनको अलग करने के लिए दो माउंटेन रेंज हैं। यहां पर एक माउंटेन रेंज है दैट इज कॉल्ड Ural, Ural mountain range, और यहां पर एक और माउंटेन रेंज है जिसको बोलते हैं कॉकेशस। क्या? कॉकेशस। यूराल और कॉकेशस पर्वतमालाएं जो हैं यूरोप और एशिया को सेपरेट करती हैं। ये वाला पार्ट जो है आप इसे यूरोप बोलेंगे, ये वाला पार्ट जो है आप इसे एशिया बोलेंगे। ओके, देन ये जो आप देख पा रहे हैं ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका है। ये चिड़िया की तरह जो आपको कॉन्टिनेंट दिख रहा है, चिड़िया की तरह, ये वाला, ये उत्तरी अमेरिका है। ये जो दिख रहा है आपको नीचे, ये दक्षिणी अमेरिका है। बिल्कुल पृथ्वी के दक्षिण में जो आप देखते हैं ये भूमि पूरी, ये, ये अंटार्कटिका है।
यूरोप मैं आपको बता ही चुका हूं, और ये जो आप देख पा रहे हैं यहां पर, ये आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। विश्व का सबसे छोटा कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, है ना, इसको थोड़ा ध्यान रखें। बिल्कुल ऋषिकेश कुमार, बिकॉज आप एक बार तैयारी कर चुके हैं तो ये 500 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज आपके लिए ही है, बड़ी हेल्पफुल रहेगी। थोड़ा आप इसको रोज ज्वाइन करें, जरूर इंप्रूवमेंट होगा आपके। तो ये दोस्तों सात हमारे क्या थे? कॉन्टिनेंट्स थे। ऐसे कैसे हमारे पास तीन बड़े ओशियन हैं, तीन बड़े महासागर हैं। कौन कौन से हैं? सबसे पहले आप देखें प्रशांत महासागर, ये उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, पैसिफिक बोलते हैं अपन इसको। सेम यहां पर भी, ये क्या पृथ्वी गोल है ना, तो एशिया और ऑस्ट्रेलिया इनके बीच में ये बड़ा जो महासागर आप देख पाते हैं, आधा आधा देख पाते हैं, ये कौन सा है? प्रशांत या पैसिफिक ओशियन है। ओके, फिर आप देखिए ये एस आकृति का एस, यो ये क्या है? अंग्रेजी का एस अक्षर है। कई बार पूछते हैं कि which ocean resembles the English letter S, तो आप बोलेंगे अटलांटिक ओशियन। कौन सा बोलेंगे? अटलांटिक महासागर। Next, which of the following ocean has a country name in its, अपना क्या है वहां पर, उसकी कंट्री का नाम रिजेंबल करता है, तो ये है इंडियन ओशियन। इकलौता ऐसा ओशियन है विश्व के अंदर जो किसी कंट्री के नाम को दिखाता है, that is Indian ocean, Hind महासागर। इसके अलावा दो ओशियन हमारे पास और हैं, ये तो तीन तो बड़े हो गए। एक है यहां पर अंटार्कटिक ओशियन, क्या नाम है इसका? अंटार्कटिक। इसको कई बार दक्षिणी ध्रुव महासागर भी कह दिया जाता है। क्या कह दिया जाता है? दक्षिणी ध्रुव महासागर। ऐसे कैसे यहां पर हमारे पास है आर्कटिक ओशियन, क्या है? आर्कटिक ओशियन। इसको उत्तरी ध्रुव महासागर भी कई बार कह दिया जाता है। बात समझ रहे हैं? तो वैसे तो तीन ही बताते हैं, Pacific, Atlantic and Indian, but ये दो और होते हैं, कौन से? अंटार्कटिक और आर्कटिक। बात समझ रहे हैं? तो देखिए ये आज हमने क्या बात करी, विश्व के बड़े महाद्वीप और महासागर। फिर एक छोटा सा मैं आपको और बताऊं, अगर आपको पूछा जाए कंट्रीज, क्या चीज? कंट्रीज, वो भी कैसे? अकॉर्डिंग टू देयर एरिया, क्षेत्रफल। तो देखो आप कहेंगे विश्व की सबसे बड़ी कंट्री एरिया वाइज है रशिया, देन है कनाडा, देन है चाइना, देन है USA, then Brazil, Australia and India. So विश्व के देशों में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत कौन से स्थान पर है? सातवें स्थान पर। इन कंट्रीज को याद करने का एक छोटा सा मैंने रखा हुआ है, आप भी याद करें। रक्कूबाई, क्या रक्कूबाई, भूलोगे नहीं, R C C U B A I, कई बार गड़बड़ हो जाती है, तो रक्कूबाई याद रखने के लिए है, है ना। रशिया की कैपिटल है मॉस्को, कनाडा की कैपिटल है ओटावा, चाइना की कैपिटल है बीजिंग, यूएसए की कैपिटल है Washington DC, district of Brazil की कैपिटल है ब्राजीलिया, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबरा और भारत की राजधानी है न्यू दिल्ली। ये कैपिटल भी आपको याद होनी चाहिए, ये कई बार पूछ लेते हैं, बात समझ रहे? तो रक्कूबाई को याद रखें, इस क्रम को याद रखें, कई बार पूछ लिए जाते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व के सबसे बड़े देश Russia, Canada, China, USA, Brazil, Australia and India. Map के अंदर मैं आपको बताएं तो आप देखें, ये जो बड़ा सा देश आपको दिख रहा है काफी आगे तक, ये देश है रशिया का। ये देश कौन सा है? रूस। कनाडा, ये जो बड़ा सा देश आप देख पा रहे हैं पूरा इस तरीके से, ये है कनाडा। यहां पर आप एक बड़ा सा देश पाएंगे पूरा इस तरीके से, ये है चाइना। फिर यूएसए आपको मालूम ही है, ये पूरा देश जो है यहाँ पर ये यूएसए। फिर ब्राजील, ऑलमोस्ट ये पूरा इतना बड़ा हाफ जो ले जाता है साउथ अमेरिका का, कौन ले जाता है? ब्राजील ले जाता है। ऑस्ट्रेलिया इटसेल्फ कंट्री। भारत को, प्यारे भारत को तो आप जानते ही हैं, ये भारत देश है। तो इनकी लोकेशन और इनकी कैपिटल्स को आप याद रखें। आगे फिर कभी मैप में कोई और पर्टिकुलर जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे ज़रूर लिख के भेजें, कमेंट कर दीजिए। आपके भले की, आपके फ़ायदे की ही बात है, आपको ही सीखने को कुछ मिलेगा। मुझे एक डायरेक्शन मिल जाएगा कि अपार्ट फ्रॉम दी क्वेश्चंस मैं आपके साथ और क्या डिस्कस करूं। बात समझ रहे? जैसा आप कहेंगे, जैसी डिमांड होगी मैं डिस्कस कर लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक होता है कि पूरा के पूरा सब्जेक्ट मैं आपको खोल के पढ़ाऊं, एक होता है कि नहीं सर हमने काफी पढ़ लिया है, आप तो हमें जो है छोटा छोटा ये पॉइंट अगर डिस्कस कर लें तो हम थोड़ा बता देंगे। ओके तन्मय, एस, आप आप समझिए मेरी बात तन्मय, आप इस चैनल पे जाइए, मेरी काफी सारी क्लासेस हैं for history, polity, geography, economics, इन सभी के लिए। बात समझ रहे हैं? काफी सारा मटेरियल वहां पे मिलेगा, मैंने पढ़वाया, पढ़ाया है खुद ने, यूट्यूब पर ही है, हमारे DigitalTyari के ऐप के ऊपर भी ये आपको सिलेबस मिल सकता है, वहां जाके भी सर्च करें। सुयश आर्टिकल्स, देखो सुयश वैसे तो आर्टिकल 395 है, बट फिर भी अपने मन से मैं कहूं तो मैं आपको एक दिन फंडामेंटल राइट्स जरूर बताना चाहूंगा। बात समझ रहे? तो कोशिश करते हैं एक दिन जब भी हमारी नेक्स्ट क्लास हो मैं आपको फंडामेंटल राइट्स लूं, है ना, आर्टिकल ट्वेल्व से लेके थर्टी फाइव तक। ओके, फंडामेंटल आर्टिकल्स हम लोग लेंगे। और एक चीज मैं आपको बता देता हूं और आ, आज अभी मेरे बाद श्रेयांश सर की क्लास नहीं है, कल भी श्रेयांश सर नहीं होंगे, हालांकि चेतन सर की क्लास जरूर होगी मेरी जगह जो सात बजे होती है। और शिवरात्रि के पर्व पर यहाँ पर अवकाश रहेगा, छुट्टी रहेगी, तो थोड़ा सा इस बात को आप आ, मान के चलें। और उसके बाद बाकी हमारी जो क्लासेस का शेड्यूल रहता है वो शेड्यूल वही रहेगा। ओके, ठीक है। तो और भी आपकी कोई बात हो, जैसे आर्यन कह रहे हैं हिस्ट्री, आर्यन मैं बता रहा हूँ कि मैं हिस्ट्री पढ़ा चुका हूँ बेटा, मैं कोई हिस्ट्री की इतनी क्लासें ले चुका हूँ और ये सारी अवेलेबल है, आप उनको देखिए भाई, है ना। कोई पर्टिकुलर टॉपिक होता है तो मैं ज़रूर ले सकता हूँ, पूरी हिस्ट्री सिंधु घाटी सभ्यता से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक मैराथन काम है भाई, इसलिए कह रहा हूँ कोई पर्टिकुलर टॉपिक हो तो मैं ज़रूर डिस्कस कर सकता हूँ। आर्टिकल 32 तो आ जाएगा यार, उसमें मौलिक अधिकारों में आ जाएगा, मैं उसमें ले लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो यार ये क्लास मैं यहीं समाप्त कर रहा हूँ, नेक्स्ट क्लास में फिर से हम मिलते हैं। श्रेयांश सर की क्लास जो है वो अभी नहीं है और आज नहीं है, कल भी नहीं है, बाकी क्लासें आपकी एज इट इज़ रहेंगी। तो मिलते हैं वापस नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।
Please like, share, subscribe.